Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के सेशन में बात करने वाले हैं यूपी polytechnic counselling 2022 के बारे में। उन्हें कॉलेज अच्छा नहीं मिला है, जिनको कॉलेज मिला है वो क्या करेंगे, जिन्हें कॉलेज अच्छा नहीं मिला है वो क्या करेंगे, जिनको फ्लॉट करना है 3000 पेमेंट नहीं हो रहा है उनका क्या होगा, जिनको कोई कॉलेज नहीं मिला है उनका क्या होगा। इन सब डाउट को इस वीडियो के अंतर्गत क्लियर करने वाला हूँ। बिल्कुल बिल्कुल एकदम आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। अब उसके साथ साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि चैनल पर पहली बार विजिट करा है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सारी अपडेट इस चैनल पर आपको सबसे पहले मिलती हैं और मिलेंगी भी। ठीक है, यूपी polytechnic counselling में अगर कॉलेज अच्छा नहीं मिला है तो क्या करेंगे। जैसे फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ, प्रैक्टिकली समझेंगे और वीडियो को स्किप नहीं करेंगे तभी समझ में आएगा, वरना आपको समझ नहीं आएगा। प्रैक्टिकली समझिए, जैसे मुझे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बरेली मिला है, ठीक है, मेरी रैंक लगभग दस हज़ार के अप्रॉक्स है और मुझे वो कॉलेज अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि उसमें ऑटोमोबाइल मिल गई है, मुझे प्रोडक्शन चाहिए। ये बात क्लियर हो गई प्रैक्टिकली। आप अपने आप को सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स सब में फॉलो ऐसे ही करा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली फ्लॉट कर देना है। अब जिस चॉइस नंबर पर आपको कॉलेज मिला था वो फ्लॉट करने के बाद वो उसके ऊपर के चॉइस का कॉलेज आपको नेक्स्ट राउंड में देगा। नेक्स्ट राउंड यानी सेकंड राउंड, जिस राउंड में रजिस्ट्रेशन आपका शुरू हो चुका है। तो क्या फिर से रजिस्ट्रेशन कराना होगा ढाई सौ रुपये देकर? नहीं, जो फ्लॉट किए हो उसके बाद फ्लॉट करने के बाद आप तीन हज़ार पेमेंट कर दोगे। जो पेमेंट नहीं हो रहा है उसके बारे में भी बताऊंगा, वीडियो के अंत तक बने रहोगे तो ठीक है। उसके बाद आपको तीन हज़ार पेमेंट कर देना है, आपको नेक्स्ट राउंड में एंट्री मिल जाएगी। नेक्स्ट राउंड में एंट्री मिल जाएगी, चौदह तारीख को सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा और आप चेक करना कि आपका रिजल्ट में आया है कॉलेज या नहीं। तो तीन हज़ार रुपये पेमेंट होगी। क्या हर राउंड में पेमेंट करनी होगी? नहीं, ठीक है, वो उसी को पेमेंट करनी होगी जो एक बार कर दिया। अब बता बात करते हैं क्या जिनको कॉलेज नहीं मिला है वो क्या करें। कॉलेज जिनको नहीं मिला है वो क्या करेंगे, नेक्स्ट राउंड में एंट्री कर जाएंगे। उन्हें कुछ नहीं करना है, उन्हें चौदह तारीख को सिर्फ आपका अलॉटमेंट रिजल्ट चेक करना है। उसके साथ साथ ही अगर कोई छोटी मोटी अपडेट आती है तो अपना आईडी पासवर्ड लॉगिन करके उसे देखते रहिए कि क्या अपडेट आई है, क्या उसमें कुछ अपडेट करने का नया इस बार आ रहा है। हर बार ऐसा हर बार ऐसा होता था कि जो फर्स्ट राउंड में जिसको रिजल्ट में कुछ नहीं मिलता था वो सेकंड राउंड में एंट्री कर जाता था। तो इस बार भी ऐसे ही होने वाला है, उसमें कुछ चेंजेस नहीं आएगा। क्या जो दूसरे राउंड में एंट्री कर जाएंगे उन्हें, जो दूसरे राउंड में एंट्री कर जाएंगे क्या उन्हें तीन हज़ार पेमेंट करना होगा? बिल्कुल उसे नहीं करना होगा तीन हज़ार पेमेंट। एक और स्टूडेंट्स का डाउट है, क्या जो फ्लॉट करेंगे क्या उन्हें document verification कराना होगा? तो उन्हें भी बिल्कुल document verification तभी कराना होता है जब आप फ्रीज कर देते हैं और फ्रीज करने के बाद आप जाएंगे तो document verification होगा। यानी जो फ्लॉट किए हुए स्टूडेंट्स तीन हज़ार पेमेंट किए हैं वो दूसरे राउंड में जो कॉलेज मिलेगा उसे फ्रीज करेंगे तब document verification कराने जाएंगे। क्या ये तीन हज़ार रुपये Jeecup खा जाएगा? बिल्कुल, Jeecup इसे तीन हज़ार रुपये नहीं खाएगा। ये तीन हज़ार रुपये जब आप सेकंड राउंड या थर्ड राउंड में कॉलेज ले लेंगे तो ये तीन हज़ार रुपये आपके टोटल गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस से तीन हज़ार रुपये डिडक्ट होकर के आपके जो पोर्टल लॉगिन करेंगे उसमें शो होगा और वहाँ पर आप टोटल फीस पेमेंट करेंगे, जो आपका पेमेंट होता है वो पूरा सक्सेसफुल हो जाता है। फर्स्ट राउंड वालों को क्या होता है कि तीन हज़ार पेमेंट नहीं करना होता है, उन्हें प्रॉपर एक ही बार में टोटल पेमेंट करना होता था। ये है। अब बात करते हैं तीन हज़ार पेमेंट क्यों नहीं हो रहा है। तो तीन हज़ार पेमेंट क्या है कि आज ही सारे स्टूडेंट्स का रिजल्ट आया है और आज ही सब धड़ाधड़ पेमेंट कर रहे हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि जो पेमेंट होगा वो तीन दिनों तक होगा। तो बिल्कुल आप अगर पेमेंट नहीं किए हैं तो वो पेमेंट अभी थोड़ा वेट करके कल करिएगा, कल अपना काउंसलिंग कराइए, मतलब डॉक्यूमेंट वेरी क्या, क्या कहते हैं, नेक्स्ट राउंड में प्रवेश लीजिए, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कल करेंगे तब भी होगा और परसों करेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो ये था अपना कंप्लीट वीडियो। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन? मैंने फटाफट सारी चीज़ें डिस्क्राइब कर दी। कोई और दिक्कत हो तो इससे रिलेटेड दिक्कत हो तो पूछिएगा, ये नहीं कि जो चीज़ें मैं बताऊँ हूँ उसको कन्फर्मेशन के लिए आप बार बार कमेंट कर रहे हो तो मैं रिप्लाई नहीं देने वाला हूँ। ठीक है, तो मिलते हैं ऐसे शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.